क्या आज से हजारों साल पहले आज से भी कई गुना अच्छी टेक्नोलॉजीज एग्जिस्ट करती थी? क्या एडोल्फ हिटलर ने हमारे स्क्रिप्चर्स में से नॉलेज को चुराकर अपनी मिसाइल्स को बनाया था? क्या चाइना हमारी संस्कृत लैंग्वेज को लगातार डिकोड कर कर उनसे नॉलेज चुराने की कोशिश कर रहा है? और क्या हमने पुष्पक विमान जैसा ही कुछ फिर से बना लिया है? क्या दुनिया का सबसे पहला एयरक्राफ्ट राइट ब्रदर्स ने नहीं बनाया था? क्या हम किसी एयरक्राफ्ट को मंत्र की मदद से चला सकते हैं? और क्या हम गायब हो सकते हैं पुरानी टेक्नोलॉजीज की मदद से? और आखिर कैसे आज से 7000 साल पहले पायलट को क्या पहनना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कौन सा रूट लेना चाहिए, कैसे ड्राइव करना चाहिए, ये सब कैसे लिखा गया था वैमानिका शास्त्र में? लॉर्ड विश्वकर्मा एक ऐसे भगवान जो अपने आर्किटेक्ट के लिए जाने जाते हैं। इंडियन स्क्रिप्चर्स के अनुसार ये एक डिवाइन आर्किटेक्ट हैं जिन्होंने इंद्र केंद्र पर से लेकर कुबेर की लंका और पुष्पक विमान तक बनाया था। जी हाँ, कुबेर की लंका, रावण की नहीं। इनफैक्ट शुरुआत तो ऐसी हुई थी, architect Vishwakarma created Pushpak Viman for Lord Brahma, लेकिन फिर कड़ी तपस्या कर कर कुबेर ने उनसे ये पुष्पक विमान हासिल कर लिया था। लेकिन रावण ने लंका के साथ साथ उनसे ये पुष्पक विमान भी छीन लिया। सीता माता का अपहरण भी इसी डिवाइन व्हीकल पर हुआ था। लेकिन आज से करीब 3 साल पहले 2020 में श्रीलंका की सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एक रिसर्च प्रोजेक्ट लॉन्च किया पुष्पक विमान को खोजने के लिए। वहां के हिस्टोरियंस का कहना है कि रामायण और महाभारत केवल एक पोएट की इमेजिनेशन नहीं है, बल्कि उससे कई ज्यादा है। Points out the possibility Pushpak Viman was a reality but we lost it because of thousands of years of ignorance. तो आज की इस वीडियो में हम ancient इंडिया की एरोस्पेस technology के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बारे में काफी कुछ जानेंगे। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं। पूरा भारतवर्ष या कहें पूरा इंडियन सबकॉन्टिनेंट वेदों से घिरा हुआ होता था। हमारे पूर्वजों ने अपनी नॉलेज को वेदों और स्क्रिप्चर्स के द्वारा पास ऑन करने की कोशिश की थी। एंड आज की डेट में भी कुछ ऐसे स्क्रिप्चर्स हैं जिन्हें हम डिकोड नहीं कर पाए हैं। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि आखिर ये स्क्रिप्चर्स इंपॉर्टेंट क्यों हैं और इन्हें डिकोड करने के बाद हमें मिलेगा क्या? Well, it was our ancestors are a group of stone age man जो पत्थर घिसकर आग जलाने की कोशिश किया करते थे। Now I will tell you something that is going to blow your mind. Adolf Hitler, नाम तो सुना ही होगा, राइट? वेल, हिटलर ने अपने कुछ आदमियों को इंडिया और तिब्बत के एक्सपीडिशन पर भेजा था और फिर 1938 में वो यहाँ से इंडियन स्कॉलर डांडीवटला विश्वनाथ शास्त्री को लेकर गए।
ताकि वो उनकी वैदिक नॉलेज की वजह से मिस्टीरियस मंत्रास को डिकोड कर पाएं। और ये माना जाता है कि इसी डिकोड की गई इंफॉर्मेशन से नाज़ी जर्मनी ने वर्ल्ड वॉर II के टाइम पर अपना V1 rocket, जिसे बसबम कहा जाता है, उसके इंजन को डेवलप किया था। और यही नहीं, जितना हम अपने वेदों और ग्रंथों को इग्नोर करते हैं ना, उतना ही चाइना जैसे देश इन्हें डिकोड कर कर इनकी इंफॉर्मेशन को जानने की कोशिश करते हैं, ताकि वो इंडियन टेक्नोलॉजीज को समझकर उनका इस्तेमाल कर सकें। यूनिवर्सिटी ऑफ चंडीगढ़ में कुछ संस्कृत डॉक्यूमेंट सेंड किए गए थे, but then it was discovered by Chinese government in Tibet. अब लासार्ट सिटी में डिस्कवर किए गए ये डॉक्यूमेंट्स क्या थे और इसमें आखिर ऐसा क्या था जो चाइनीज गवर्नमेंट इसे इतना एक्साइटमेंट के साथ डिकोड करने की कोशिश कर रही है? एंड इस चीज का आंसर जानने के बाद मैं खुद बहुत शौक रह गया एंड I am sure कि आप भी उतना ही शौक होगे। This document contain the technique of how to build the interstellar spaceship. University of Chandigarh की डॉक्टर रूथ रैना ने ये कहा है कि उस डॉक्यूमेंट में मेंशन किए गए स्पेसशिप के लिए ग्राउंड से लिफ्ट ऑफ करने के लिए वही एंटी ग्रेविटेशनल सिस्टम यूज किया जाता है जैसा लघीमा में होता है। अब लघीमा एक संस्कृत वर्ड है which means absence of weight. अब आपने कई सारी मूवीज में देखा होगा कि साधु मॉन्क्स हवा में लेविटेट करने लगते हैं when they are meditating, and this was exactly what Laghima is. And this is from 8 siddhis which is obtained by practicing yoga and meditation. And Dr. Ruth Raina के मुताबिक लघीमा का कॉन्सेप्ट और स्पेसशिप की लेविटेशन का कॉन्सेप्ट सिमिलर है। और उस डॉक्यूमेंट में यह भी लिखा हुआ है कि उस टाइम पर भी इंसानों को इंटरस्टेलर ट्रिप यानी दूसरे प्लैनेट्स पर भी भेजा जा सकता था। एंड जैसे इस डॉक्यूमेंट के अंदर लघीमा के बारे में लिखा गया है, वैसे ही अनिमा यानी अपनी बॉडी को एटम के साइज जितना छोटा कर लेना या गरिमा हैवी या डेंस हो जाने की सिद्धियों के बारे में भी लिखा गया है। देखिए, ये कहना कि पहले के टाइम पर ऐसे विमान एग्जिस्ट करते थे, ये टॉपिक अपने आप में ही बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि इस पर डिस्कस करने वाले दो टाइप्स के लोग हैं। एक जो ancient इंडिया की एरोस्पेस technology पर बिलीव करते हैं और इस पर गहराई से स्टडी करना चाहते हैं, और दूसरे वो जो पुष्पक विमान जैसी फ्लाइंग मशीन्स को केवल एक पोएट की इमेजिनेशन मानते हैं। They not tend to believe in the practicality of idea that something like Vimanas can exist. And अगर मैं आपसे अभी पूछूं कि दुनिया का सबसे पहला एयरक्राफ्ट किसने बिल्ड किया था, तो आपके दिमाग में एक ही नाम आएगा, राइट ब्रदर्स। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि राइट ब्रदर्स से 8 साल पहले मुंबई के चौपाटी में एक एयरक्राफ्ट उड़ा था, जी हाँ, इसे शिवकर बाबूजी तलपड़े ने इन्वेंट किया था, और वो भी राइट ब्रदर्स से 8 साल पहले।
Keeping the science conspiracy around his name, he was the first man on the earth who construct and fly the world's first unmanned spacecraft about 500 feet from the ground. और इन्होंने अपने आविष्कार का नाम गॉडेस ऑफ नॉलेज यानी माँ सरस्वती पर रखा था। He named his spacecraft Marutsakha, which means the friend of wind, and it was literally a friend of wind क्योंकि ये स्पेसक्राफ्ट 18 मिनट तक हवा में रहा था। एंड इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस विमान के उड़ान के पीछे, इसकी डेवलपमेंट के पीछे वैदिक स्क्रिप्चर्स का हाथ था। बापूजी के इस इन्वेंशन में उन्हें गाइड कर रहे थे पंडित सुभार्य शास्त्री। अब ये नाम एक ऐसे किस्से से जुड़ा हुआ है जिसके रूट्स ancient इंडिया की एरोस्पेस technology से जुड़ा हुआ है। वैमानिका शास्त्र 3000 संस्कृत श्लोक और 8 चैप्टर से बनी हुई ये किताब। अब वैसे तो ये किताब अर्लियर 20th century में ही डिस्कवर हो गई थी, बट पंडित सुभार्य शास्त्री का ये कहना है कि इस हजारों साल पुरानी ancient technologies का ज्ञान खुद ऋषि भारद्वाज ने उन्हें फिजिकली डिक्टेट किया था। वैमानिका शास्त्र यानी साइंस ऑफ एरोनॉटिक्स में इंडियन स्क्रिप्चर्स में मेंशन किए गए विमान के बारे में काफी गहराई से लिखा गया है। They have wings like flowers, peacocks, eagle, swans and many more. और ये बेसिकली इंटरस्टेलर और इंटरगैलेक्टिक ट्रेवल के लिए बने थे। And this type of vimans are made for humans on ground. ये एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए बने थे। एंड अगर आप अपनी ह्यूमन नेचर को जगाकर इनमें एक पैटर्न खोजने की कोशिश करोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या ये गॉड्स के लिए बनाए गए इंटरस्टेलर और इंटरगैलेक्टिक ट्रैवल व्हीकल्स स्पेसशिप्स नहीं हो सकते, और आज की डेट में हम इंसानों ने जिन्हें बनाया है वो स्पेसक्राफ्ट्स नहीं हो सकते। वेल, इस सवाल का जवाब तो हमें तभी मिलेगा जब हमारे पास इन स्क्रिप्चर्स को डिकोड करने जितनी इंटेलिजेंस होगी। फिलहाल के लिए let's get back to Vaimanika Shastra. अगर ये स्पेसक्राफ्ट्स बनाए भी गए थे तो उतने टाइम पहले इन्हें पावर कैसे किया जाता था? वेल, ये युगों के हिसाब से बदलते आए हैं। त्रेता युग में ह्यूमंस मंत्रास को अडॉप्ट कर रहे थे and this was a fragment of time when spacecrafts are powered by mantras. और द्वापर युग में लोग तंत्राज और रिचुअल्स के बारे में अवेयर हो रहे थे and this was a fragment of time when spacecrafts are powered by Vedic knowledge. And आज हम कलयुग में जी रहे हैं जब हमने मंत्रास और तंत्रास दोनों की नॉलेज को खो दिया है। So instead we are developing a mechanical engines for powering our spacecraft. और कलयुग की जो 4 स्पेसक्राफ्ट्स की ड्राइंग है वो उन स्क्रिप्चर्स में दी गई हैं। This 4 Vimans are Sundar Viman, Shakuna Viman, Rukma Viman and Tripura Viman. और इन चारों विमान्स की डिजाइन में कुछ ज्यादा अंतर नहीं है, बस एक ही अंतर है और वो है प्रपोर्शन मेथड। देखिए, आज के टाइम पर किसी भी चीज को अगर हमें स्पेस में या अर्थ के ऑर्बिट में लॉक करना है तो हमें सर्टेन टाइप ऑफ एनर्जी चाहिए होगी जो उस ऑब्जेक्ट को ग्रेविटी के अगेंस्ट जाकर पुश करे। ओके, और इसी मेथड को कहा जाता है propulsion method, a machine that produces a thrust to push an object forward. Vedic text में मेंशन किए गए कुछ विमान जैसे जलायान, अ विमान designed to operate on water, Kara, a Viman that designed to operate on ground and water, Tritra, three flooded spacecraft, Trichakra Rath, a three wheeled vehicle designed to operate in the air, Vayu Ratha, a Viman powered by wind और गैस, विद्युत रथा, अ विमान powered by a solar energy. और ये जितने भी विमान मेंशन्ड है ना, इन सब के प्रोपोर्शन मेथड अलग अलग हैं। और ये मरकरी, जेनॉन, एर्गन, क्रिप्टन और हाइड्रोजन प्रोपेलेंट पर ऑपरेट होते हैं। और इनमें से जो एक चीज है वैदिक आयन इंजन, वो साइंटिस्टों के मन में क्यूरियोसिटी जगाने के लिए काफी है। इस टेक्निक को वेदास में यूज किया गया है। लेकिन शॉकिंग बात क्या है पता है? नासा ने अपने किसी मिशन में हाल ही में इस technology को यूज किया है। एंड आप खुद ही सोचिए कि इतने पुराने स्क्रिप्चर्स में कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज लिखी गई हैं जिन्हें हम आज की डेट में इस्तेमाल कर रहे हैं। ऋषि भरद्वाज के वैमानिका शास्त्र में कुछ चीजें इतना बारीकी से लिखी गई हैं कि इसे फ्लाइट मैनुअल कहना कुछ गलत नहीं होगा। जैसे कौन सा एरियल रूट लेना है, पायलट को क्या पहनना चाहिए, क्या खाना चाहिए, ऐसी बहुत सारी चीजें वैमानिका शास्त्र के अंदर पाई गई। ये तो चलो फिर भी ठीक है, लेकिन हम विमान्स की बात कर रहे हैं जिनको इंसान के साथ साथ गॉड्स भी यूज करते थे, तो ऑब्वियस सी बात है ये एक्सट्रीमली एडवांस होंगे, नहीं? And when I said extremely advanced, this text add the instruction to avoid the enemy aircraft here and see the enemy aircraft, how to be invisible, how to be avoid the collision with birds. और इन सारे मेंशंस का सपोर्ट करते हुए 2015 में आनंद जे बोदास वैदिक साइंस संस्कृत नामक सेशन में ये स्टेट किया था, there is ancient aviation in Rigveda. 7000 years ago, Maharishi Bharadwaj talked about the existence of airplanes which travels one country to another, one continent to another, one planet to another. अब इस स्टेटमेंट को लेकर कई सारे वैज्ञानिक ट्रिगर हो गए थे। इवन नासा के एक साइंटिस्ट ने तो ये भी कह दिया था कि इस स्पीच को बंद कर दिया जाए, because उनके अनुसार Captain J Bodas was mixing mythology with science and हजारों साइंटिस्ट ने इस पिटिशन को साइन किया था। अब ये तो तब भी रिसेंट टाइम की बात है। 1974 में भी एक न्यूज़पेपर पब्लिक किया गया और वहां पर भी ट्रोल किया गया the mentions of विमान्स इन वैमानिका शास्त्र। अंकित सुले नाम के एक साइंटिस्ट एक्टिविस्ट ने the week को दिए गए इंटरव्यू में कहा था, वो स्कूल लेवल फिजिक्स पर हैं। अकॉर्डिंग टू हिम, अगर उन स्क्रिप्चर बेस्ड हम किसी एयरक्राफ्ट को बनाने की कोशिश करें so it was a big failure. और कई सारे वैज्ञानिकों ने तो वैमानिका शास्त्र कब लिखा गया था, किसने लिखा था, इस पर भी कई सारे सवाल खड़े किए, लेकिन इतने सारे क्रिटिसिज्म को एक झटके में गलत साबित कर दिया American scientist Travis Shane Taylor ने। यूनिवर्सिटी ऑफ एरविन के इस इंजीनियर ने हमारे स्क्रिप्चर्स बेस्ड एक एयरक्राफ्ट मॉडल बनाया। He created a flight worthy environment to test the model could be actually lift in the air. And result देख के तो वो खुद भी हैरान रह गए क्योंकि उनके मॉडल ने ये टेस्ट पास कर लिया था। जब उनसे पूछा गया कि उन लोगों के बारे में वो क्या कहना चाहेंगे जो इन स्क्रिप्चर्स में दी गई नॉलेज के ऊपर क्वेश्चन करते हैं, He said the experiment he performed was purely scientific and the shape made using the information from those texts is a viable aerodynamic structure. So ये टॉपिक काफी कंफ्यूजिंग हो जाता है क्योंकि कुछ वैज्ञानिक हैं जो इस पूरे स्क्रिप्चर्स को क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन कुछ वैज्ञानिक हैं जो इसका यूज करते हैं और इनके मॉडल्स को बनाकर सक्सेसफुल भी करते हैं। तो देखो, इसके पीछे का एक बहुत ही सिंपल सा रीजन है। जब भी कोई इंफॉर्मेशन एक आदमी से दूसरे आदमी या किसी सिविलाइजेशन से दूसरे सिविलाइजेशन या किसी टाइम पीरियड से दूसरे टाइम पीरियड में ट्रैवल करती है या पास ऑन करती है, तब उसकी ओरिजिनल टेक्स्ट और पास ऑन किए गए टेक्स्ट में काफी ज्यादा चेंजेस आ जाते हैं और वो चेंजेस काफी सारी कंफ्यूजन क्रिएट कर देते हैं। और दूसरी चीज की संस्कृत आज के टाइम पर हमारे लिए एक एलियन लैंग्वेज हो चुकी है, हम उसको अच्छे से ट्रांसलेट नहीं कर पाते, which leads the lack of knowledge. लेकिन हाँ, अगर हम संस्कृत में मास्टरी हासिल कर लेते हैं तो हम इतने कैपेबल हो जाएंगे कि हम उस टेक्स्ट को पढ़ सकते हैं, उन्हें समझ सकते हैं और उनकी नॉलेज को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपनी लाइफ में। तो आपको क्या लगता है, हम पुष्पक विमान जैसे एयरक्राफ्ट्स को कभी रिवाइव कर पाएंगे या फिर नहीं? हमें नीचे कमेंट्स में बताइएगा। और अगर ऐसे ही वीडियोस और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब मुझे ऐसी ही वीडियो बनाने के लिए बहुत इनकरेज करता है। तो बस फिर आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।